हेलो व्यूअर्स, मैं हूं Kaushal Sharma. आपका स्वागत है Kaushal Sharma के इस यूट्यूब चैनल पर। व्यूअर्स, वित्त मंत्रालय ने अक्टूबर से दिसंबर माह के पोस्ट ऑफिस के सभी सेविंग स्कीम के नए इंटरेस्ट रेट की घोषणा कर दी है। इसमें कुछ स्कीम में ब्याज दर को बढ़ाया है और कुछ स्कीम्स में कोई भी बदलाव नहीं किया है। अब इन सेविंग स्कीम्स में 0.30% तक की बढ़ोतरी कर दी है। तो आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी स्कीम है जिनमें ब्याज दरों की बढ़ोतरी की गई है और कौन-कौन सी स्कीम्स हैं जिनमें लोगों ने आस लगाई हुई थी कि इन स्कीम्स में ब्याज दर की बढ़ोतरी होगी, लेकिन ब्याज दर में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि 1 लाख रुपए अगर इन बढ़ी हुई ब्याज दर वाली स्कीम में जमा करें तो पहले कितना रिटर्न मिलता था और अब कितना रिटर्न मिलेगा। तो व्यूअर्स, वीडियो को पूरा जरूर देखिए, ये वीडियो आपके बहुत काम का हो सकता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें बेल आइकन के साथ। तो वे सबसे पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट के इंटरेस्ट रेट के बारे में कि अब पोस्ट ऑफिस में कितना इंटरेस्ट मिल रहा है। तो व्यूअर्स, अगर हम पुराने इंटरेस्ट रेट को देखें तो इसमें कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। पहले 4.0% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी 4.0% का इंटरेस्ट मिल रहा है। इसी तरह से दूसरी स्कीम को देखते हैं तो वो है टाइम डिपॉजिट। पोस्ट ऑफिस में टाइम डिपॉजिट को एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए और पाँच साल के लिए कर सकते हैं। तो एक साल के टाइम डिपॉजिट में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। पहले भी 5.5% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी 5.5% का ही इंटरेस्ट मिलेगा। इसी तरह से अगर हम दो साल के टाइम डिपॉजिट को देखें तो दो साल के टाइम डिपॉजिट में थोड़ा सा बदलाव हुआ है। पहले 5.5% का इंटरेस्ट मिलता था, लेकिन अब 5.7% का इंटरेस्ट मिलेगा इसमें आपको, यानी 0.2% का इसमें इजाफा किया गया है। अगर तीन साल के टाइम डिपॉजिट को देखें तो तीन साल के टाइम डिपॉजिट में भी बदलाव किया है। पहले 5.5% का इंटरेस्ट मिलता था, लेकिन अब 5.8% का इंटरेस्ट मिलेगा। पांच साल के टाइम डिपॉजिट में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। पहले 6.7% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी 6.7% का ही इंटरेस्ट मिलेगा। अब बस हम जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की अगली स्कीम के इंटरेस्ट रेट को, तो वो है रिकरिंग डिपॉजिट यानी कि आरडी। बस पोस्ट ऑफिस के आरडी में पहले 5.8% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी 5.8% का ही इंटरेस्ट मिलेगा। तो इसमें भी कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की अगली स्कीम के बारे में, तो वो है senior citizen saving scheme. Viewers, इसके इंटरेस्ट रेट में बदलाव किया गया है। पहले 7.4% का इंटरेस्ट मिलता था अभी तक, लेकिन अब 1 अक्टूबर से आपको 7.6% का इंटरेस्ट मिलेगा, यानी इसके भी इंटरेस्ट रेट में 0.2% का इंक्रीमेंट किया है।
अगली सेविंग स्कीम है मंथली इनकम स्कीम यानी कि एमआईएस। व्यूअर्स, एमआईएस में 6.6% का पहले इंटरेस्ट मिलता था, अब 6.7% का इंटरेस्ट कर दिया है, यानी 0.1% का इसमें इंक्रीमेंट किया है। अगली स्कीम है व्यूअर्स नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट यानी एनएससी। तो एनएससी में 6.8% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी 6.8% का ही इंटरेस्ट मिलेगा, यानी इस स्कीम में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। इसी तरह से एक स्कीम और है जिसमें हमें आशा थी कि इसमें ब्याज जरूर बढ़ना चाहिए था, लेकिन इसमें नहीं बढ़ाया है, वो है public provident fund scheme. Viewers, इसमें 7.1% का इंटरेस्ट मिलता था, अभी भी 7.1% का ही इंटरेस्ट आपको आगे भी मिलता रहेगा, यानी अक्टूबर से दिसंबर के तिमाही तक यही मिलेगा। अगली स्कीम है व्यूअर्स किसान विकास पत्र। तो किसान विकास पत्र के इंटरेस्ट रेट में बदलाव किया है। पहले 6.9% का इंटरेस्ट मिलता था, जिसमें आपका जो मैच्योरिटी पीरियड हुआ करता था वो 124 महीने का रहता था, यानी 10 साल 4 महीने में आपका पैसा डबल हो जाता था। लेकिन अब इसके इंटरेस्ट रेट में भी बदलाव किया है। अब 7.0% का इंटरेस्ट मिलेगा, यानी 0.1% का इसमें इजाफा किया है, यानी अब आपका जो पैसा डबल होगा इसमें वो 123 महीने में डबल हो जाएगा, यानी पहले के मुकाबले अब एक महीने पहले आपका पैसा डबल हो जाएगा। व्यूअर्स, एक और पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम है, वो है सुकन्या समृद्धि योजना, जो कि जो कि 10 साल तक की छोटी बेटियों के लिए है। व्यूअर्स, इसमें भी कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। पहले 7.6% का इंटरेस्ट मिलता था, लेकिन आगे भी इसमें 7.6% का ही इंटरेस्ट अब मिलता रहेगा। तो व्यूअर्स, ये थी जानकारी पुराने इंटरेस्ट रेट और नए इंटरेस्ट रेट के बारे में। अब व्यूअर्स, हम जान लेते हैं कि अगर इन बढ़ी हुई स्कीम में 1 लाख रुपए जमा करें तो कितना रिटर्न मिलेगा। तो सबसे पहले हम 2 वर्षीय टाइम डिपॉजिट में देख लेते हैं। 1 अक्टूबर से पहले टाइम डिपॉजिट में 5.5% का इंटरेस्ट मिलता था। तो अगर 1 लाख रुपए 1 अक्टूबर से पहले जमा किए होते तो 5.5% के इंटरेस्ट से आपको 1,11,228 रुपए मिलते थे, लेकिन अब इसमें 5.7% का इंटरेस्ट हो गया है। तो अब 2 साल के टाइम डिपॉजिट पर 1,11,646 रुपए मिलेंगे, यानी 1 लाख रुपए पर 418 रुपए ज्यादा का ब्याज इसमें मिलेगा। इसी तरह से व्यूअर्स, 3 साल के टाइम डिपॉजिट में भी ब्याज बढ़ाया गया है। पहले 3 साल की अगर टीडी कराते थे तो 1 लाख रुपए में 1,16,843 रुपए मिलते थे, लेकिन अब 5.8% के इंटरेस्ट से 1,17,783 रुपए मिलेंगे, यानी अब 1 लाख रुपए पर 940 रुपए ज्यादा मिलेंगे।
तो व्यूअर्स, ये तो हुआ टाइम डिपॉजिट स्कीम पर मिलने वाले ब्याज का अंतर। अब हम जान लेते हैं सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में अगर एक लाख रुपए जमा करते हैं तो कितना ब्याज का अंतर आएगा। तो viewers, senior citizen saving scheme में पैसा पाँच सालों के लिए जमा करते हैं और ये स्कीम उन लोगों के लिए है जिनकी उम्र 60 या 60 वर्ष से अधिक की है। तो एक अक्टूबर से पहले अगर एक लाख रुपए इसमें जमा करते थे तब उनको 7.4 परसेंट के इंटरेस्ट से एक लाख सैंतीस हजार रुपए मिलते थे, लेकिन अब 7.6 परसेंट के इंटरेस्ट से उनको एक लाख अड़तीस हजार रुपए मिलेंगे। तो इतना इंटरेस्ट पहले सुकन्या समृद्धि योजना में मिलता था, जो कि पोस्ट ऑफिस की सभी स्कीमों में सबसे ज्यादा माना जाता था, लेकिन अब यह सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में भी उतना ही मिलने लग गया है। अब भी हम जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की एम आई एस यानी कि मंथली इनकम स्कीम। तो अगर मंथली इनकम स्कीम में पहले एक लाख रुपए अगर जमा करते थे तो 6.6 परसेंट के इंटरेस्ट से आपको पांच साल बाद एक लाख तैंतीस हजार रुपए मिलते थे, लेकिन अब 6.7 परसेंट के इंटरेस्ट से एक लाख तैंतीस हजार पांच सौ रुपए मिलेंगे। अगली स्कीम है व्यूअर्स किसान विकास पत्र यानी कि केवीपी। यह स्कीम पैसे को दुगना करने वाली स्कीम है। तो पहले इस स्कीम में 124 महीने में पैसा दुगना होता था, यानी 10 वर्ष 4 माह में यह पैसा दुगना होता था, लेकिन अब 123 माह में ही ये पैसा दुगना हो जाएगा, यानी पहले से एक महीना पहले ये पैसा दुगना हो जाया करेगा। तो व्यूअर्स, ये थे पोस्ट ऑफिस की बढ़े हुए इंटरेस्ट रेट में मिलने वाला रिटर्न।
तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और भी वीडियो आगे हम आपके लिए लाते रहेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें दूसरों के लिए, जिससे कि इसका नॉलेज दूसरों को मिले। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE बटन को प्रेस कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे जब भी हम नया वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगा। और वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न हो या कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।